हेलो फ्रेंड्स, पेश है अगली nagraj का एपिसोड नंबर थ्री, nagraj Ka Badla. तो शुरू करते हैं। पिछले एपिसोड में आपने देखा कि nagraj बुलडॉग के साथियों को मारने के लिए निकलता है, जहां उसके अड्डे पे जाता है। गिरोह से निपटने के लिए nagraj जंग के मैदान में कूद पड़ा और सबसे पहले उसने आसमान में सक्रिय आसाम में सक्रिय आतंकवादी गिरोह से टक्कर ली, जिसका सरगना बुलडॉग नामक व्यक्ति था। बुलडॉग के हेडक्वार्टर पर जबरदस्त बमबारी हुई, जिससे nagraj और उसका साथी रोमो दोनों मिट्टी के ढेर में दब गए। बुलडॉग अपने साथियों के साथ कंपाली अपने साथियों के साथ कंपाली रियासत में राजमहल में जा पहुंचा। अब आगे पढ़िए nagraj Ka Badla. उधर कंपाली के ही किले में मीटिंग चल रही थी। कंपाली एक आज़ाद रियासत है और तीन देशों की सीमा इससे मिलती है। इससे बेहतर स्थान आपके लिए कोई और नहीं होगा मिस्टर बुलडॉग, और तुम्हारे हक में यही बात जाती है महामंत्री किल्लोर। इस मीटिंग में जितने भी लोग मौजूद हैं वह कंपाली रियासत के सर्वशक्तिमान व्यक्ति हैं और सब मेरे साथी हैं। तुम लोग कंपाली के राजघराने को क्यों न तुम लोग कंपाली के राजघराने को क्यों नज़रअंदाज कर रहे हो? राजघराना सिर्फ नाम मात्र का है, रियासत की देखभाल हमें ही करनी पड़ती है। किल्लोरी, मेरे दोस्त, क्या तुम कंपाली की प्रगति में मुझे साझेदार बनाना चाहते हो? आप ठीक समझे मिस्टर बुलडॉग, मैंने महाराज से आपको यह भू भाग इसलिए दिलवाया है क्योंकि आप यहाँ की विकासशील योजनाओं पर पूंजी लगाएंगे। हम पूंजी लगाने के लिए तैयार हैं, उसकी रूपरेखा हमने तैयार कर ली है। अभी तक हम यहाँ सिर्फ अफीम का कारोबार कर रहे थे, लेकिन अब हम यहाँ हथियारों की फैक्ट्री लगाएंगे, क्योंकि हथियार सबसे अधिक मुनाफे का धंधा है और कंपाली रियासत इस कारोबार में हमारी साझेदारी होगी। इसके शेयर कंपाली के बाज़ारों में फैलाना तुम्हारा काम होगा और तुम्हारा बोनस अलग होगा महामंत्री किल्लोर। कागजन पर हस्ताक्षर करवाना तुम्हारा काम होगा। ऑल राइट, अब आप सब मुझ पर छोड़ दें। मीटिंग समाप्त होने के बाद किल्लोल इस रियासत का महाराज बनने का ख्वाब देख रहा है। ये सबसे महत्वपूर्ण बात है, लेकिन इस काम की शुरुआत तब होगी जब महाराज पूरी तरह से मेरी मुट्ठी में आ जाएगा। हमारे आदमी हेडक्वार्टर के मलबे से nagraj की लाश निकाल लाए हैं। ताबूत को किले के रू स्ट्रांग रूम में पहुंचा दो। कुछ देर बाद ताबूत स्ट्रांग रूम में पहुंचा दिया गया है सुपर बॉस।
डॉक्टर सिमटो, तुम्हें nagraj के शव का पोस्टमार्टम करना है और उसकी पूरी रिपोर्ट तैयार करके अब डेड बॉडी के परीक्षण में कोई कोताही नहीं होनी चाहिए। हम nagraj जैसा ही आदमी तैयार करेंगे, बशर्ते कि वे उसकी आंतरिक क्रिया की संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो जाए। मैं आपका सारांश समझ गया, आप चिंता न करें, मुझे इस काम का पूरा अनुभव प्राप्त है। स्ट्रांग रूम में डॉक्टर सिमटो से परीक्षण किया। ये शत प्रतिशत मृत है। डेड बॉडी को ऑपरेशन रूम में पहुंचा दो। nagraj को स्ट्रेचर पर ऑपरेशन रूम में ले जाया गया। ऑपरेशन रूम में डॉक्टर सिमटो ऑपरेशन के लिए तैयार था। अगर मैंने इसके मुकाबले का ऐसा ही शक्तिशाली मानव तैयार कर दिया तो मैं सबसे बड़ा दौलतमंद इंसान कहलाऊंगा। सबसे पहले इसके ब्रेन का ऑपरेशन होना चाहिए। nagraj की आंखें खुल गई और सम्मोहन की एक प्रचंड लहर डॉक्टर सिमटो की आंखों पर बहती चली गई। उफ, मेरी आंखों के आगे अंधेरा छाता जा रहा है, सिर चकरा रहा है। डॉक्टर सिमटो ने nagraj को अपने मस्तिष्क में महसूस किया। तुम्हारी जिंदगी मेरी मुट्ठी में है, तुम मेरे गुलाम हो, nagraj के गुलाम। मेरी जहरीली फुक्कारें तुम्हें जलाकर राख कर देंगी। डॉक्टर सिमटो बोल, जिंदा रहना है या नहीं? हाँ हाँ, मुझे जिंदा रहना है। तो अब वह करो जो मैं कहता हूँ। मेरे अंदर ऑक्सीजन का स्टॉक बहुत कम रह गया है, सबसे पहले ऑक्सीजन देकर स्टॉक पूरा करो। nagraj ने सम्मोहन क्रिया द्वारा सिमटो को अपने बस में कर लिया। सिमटो के मस्तिष्क में वह अपने विचारों योगी महात्मा द्वारा जागृत टेलीपैथी प्रक्रिया द्वारा उत्पन्न कर रहा था। तुम मेरे डेड बॉडी का निरीक्षण करोगे और रिपोर्ट भी तैयार करोगे। ये रिपोर्ट तुम्हारी कार्य प्रणाली पर मेरी इच्छा अनुसार होगी। सिमटो अपने कार्य में लग गया, परंतु उसके हाथ nagraj के निर्देशों पर कार्य कर रहे थे। अब तुम्हारा काम पूरा हो गया। बुलडॉग से कहो कि यदि मेरा शव किसी दरिया में ना बहा गया तो मेरे मांस के सड़ने से जल्द ही ऐसी गैस निकलेगी जो कईयों की जान ले लेगी। हाँ, इसके सबको तुरंत किसी दरिया में बहा डालो ताकि कंपाली की सीमा से दूर कहीं इस गैस का प्रकोप हो। ठीक है, उसे पहाड़ी दरिया डोंग में बहा दिया जाएगा। डोंग ब्रह्मपुत्र से मिलने वाली नदी है। nagraj के शरीर की गैस ब्रह्मपुत्र में फैलेगी तो असम पर ही प्रभाव पड़ेगा और हम इसका लाभ उठाएंगे। ओके बॉस, हम उसे आज ही डोंग नदी में हवाले कर देंगे। nagraj डोंग नदी के द्वारा फेंक दिया गया। कुछ देर तैरने के बाद nagraj एक बस्ती में जा पहुंचा। इस बस्ती में चीख पुकार और शोर कैसा? क्या बात है, यह भगदड़ चीख पुकार और शोर कैसा? कामरू आया है कामरू, आज फिर जवान लड़कियों की छटनी हो रही है। कामरू, जवान लड़कियों की छटनी? कौन है ये शख्स और जवान लड़कियों की छटनी क्यों कर रहा है? एक बहसी दरिंदा विदेशी लोगों की अय्याशी के लिए हमारी बस्तियों से लड़कियां उठाकर ले जाता है। हमने इसकी शिकायत महाराज से करनी चाहिए। जो भी शिकायत के लिए बढ़ा उसे खानदान तक को जड़ से सफाया कर दिया गया।
बचाओ, कोई मर्द है इस बस्ती में जो मेरी बेटी को बचा सके? जब भी उसे पता चलता है कि बस्ती की कोई लड़की जवान हो गई है तो वह उसे उठाकर ले जाता है। तुम सब बुजदिल हो, मेरे साथ आओ, मैं देखता हूँ। रुक जाओ और इस लड़की को छोड़ दो। हे हे हे, गोली से उड़ा दो इसे, बहुत बोलता है। धाएं धाएं सांप, तुम्हारी बंदूकें मेरे कदमों से ढेर हो गई। आगे बढ़ो और उठाओ अपने हथियार। उफ, कोई सांप मेरे हाथ में बंदूक छीन कर ले गया था। यह कोई जादूगर मालूम पड़ता है। हमला कर दो, बोटियां उड़ा दो इसकी। धाएं ठाक तड़ाक। कामरू, तेरे आदमी तो जमीन सूंघ रहे हैं। पुराने दाव पेचों का जानकार है। ऐसी धंधी रोमांचित करने करते हैं। इतनी दूर जा गिरेगा। ले पटकी मेरी भी। और अब देख मैं तुझे किस तरह चक्कर गिन्नी बनाता हूँ। साएं इत, इतनी दूर जा गिरेगा कि जमीन पर आते आते ही मौत तेरा मुकदमा बन जाएगी, मुकद्दर बन जाएगी। बस्ती वाले ने nagraj को कंधे पर उठा लिया। मेरा नाम nagraj है और मैं वायदा करता हूँ आज के बाद कोई कामरू इधर का रुख नहीं देखेगा। भैया, तुमने मेरी असमत बचा ली। मैं किसी तरह तुम्हारा एहसान उतारूंगी। nagraj कभी किसी पर एहसान नहीं करता बहन। इधर महामंत्री किल्लोल को पता चला। क्या कहा? कामरू मारा गया? किसने मारा कामरू को? nagraj नाम है उसका। nagraj? दो दिन बाद nagraj ने हमारे गुलाम मजदूरों को आज़ाद कर दिया और अफीम की खेती तहस नहस कर डाली। nagraj, nagraj. गुलामों की बस्तियों में nagraj की पूजा होने लगी है। उसे लोग देवता समान मान रहे हैं जो उसने उद्धार के लिए आया है। उफ, सारे कंपाली रियासत में nagraj तूफान की तरह हमारे हर ठिकाने पर हमले कर रहा है। हुजूर, कहीं ये वही nagraj तो नहीं जिसका जिक्र मिस्टर बुलडॉग की जुबान पर होता था? किल्लोल ने तुरंत बुलडॉग से संपर्क किया। nagraj मर चुका है, ये कोई और व्यक्ति है जो nagraj के नाम पर लाभ उठा रहा है। आपको पूरा यकीन है nagraj मर चुका है? तुम्हें यकीन नहीं तो लो अभी प्रमाण देता हूँ। डॉक्टर सिमटो, तुरंत यहाँ आओ। तुरंत ही डॉक्टर सिमटो हाजिर हो गए। मेरी रिपोर्ट को कोई चैलेंज नहीं कर सकता सुपर बॉस। सुन लिया आपने मिस्टर किल्लोल के इसी की साजिश है। हो सकता है महाराज को तुम्हारी योजनाओं की गंध मिल गई हो और उन्होंने तुमसे निपटने के लिए nagraj का हवा खड़ा कर दिया हो। मैं इस संबंध में अपने जासूसों को निर्देश दे चुका हूँ।
उनकी रिपोर्ट के अनुसार ऐसा कुछ नहीं है। किसी तरह उसका हुलिया, फोटो और काम करने का तरीका ज्ञात करो। उसके ठिकाने का पता लगाओ। किल्लोल के जासूस दिन रात इसी काम पर लग गए। मैं बहुत गरीब आदमी हूँ। मेरा घर बार कुछ बदमाशों ने उजाड़ दिया। मैं nagraj की तलाश से भड़क रहा भटक रहा हूँ। मुझे कोई उसका पता बता दो। आओ, मैं तुम्हें nagraj से मिला दूँ। मैं जानता हूँ वह कहाँ है। इस गुफा में रहता है। अंदर चले जाओ, वह तुम्हारी मदद जरूर करेगा। इस बेचारे को क्या मालूम खुद nagraj इसे यहाँ तक लाया है। बोलो, मैं ही nagraj हूँ। तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ? हुजूर, माई बाप, मेरी रक्षा करें। जासूस ने स्पाई कैमरों से nagraj का फोटो खींच लिया और उसने पोशाक में छाती में लगाया हुआ था। मैं लक लकड़हारा हूँ। जंगल में मेरी कुटिया है। कुछ बदमाश पहले मेरी जवान लड़की को उठाकर ले गए थे। फिर पुराने उसने nagraj को एक फर्जी कहानी सुना डाली। ठीक है, मैं तुम्हारी झोपड़ी में दो दिन बिताने आऊँगा और तुम्हारी छोटी लड़की वहीं रहेगी। जासूस वापस किल्लोल के पास पहुंचा। कल वह पोखर के जंगल में आ जाएगा। उसने दो दिन वहां रहने का वादा किया है। मैंने कहा था कि बदमाश मेरी वही लड़की को उठाकर ले गए हैं और छोटी लड़की की फिराक में है। और यह रहा उसका फोटो। अब देखता हूँ कि वह पोखर के जंगल से किस तरह निकल पाता है। किल्लोल ने अपनी योजना तैयार कर ली। लड़की मंगवा ली। तुम उस लकड़हारे की छोटी लड़की बनकर जंगल की कुटिया में nagraj के साथ रहना। हजूर, स्वांगनी एक विश्वकन्या है जो मर्द किसी किसी के काबू में नहीं आता। स्वांगनी उसे बड़े सलीके से परलोक पहुंचा देती है। आप बस हुक्म करें, बाकी काम स्वांगनी खुद कर लेगी। मुझे यकीन है स्वांगनी, इसलिए तुम्हारी सेवा प्राप्त की है। स्वांगनी का काम होगा nagraj को परलोक पहुंचाना, और अगर स्वांगनी सफल ना हो सकी तो तुम्हारी गुरिल्ला फौज उसे ठिकाने लगाएगी। इसके इसके बावजूद nagraj बच गया तो वह महाराज का दुश्मन होगा, क्योंकि उस पर हमला करने वाला सरकारी फौज का दस्ता होगा। nagraj पोखर से जंगल की ओर रवाना हुआ। मैं कंपाली रियासत का दामन पाक साफ करके ही जाऊंगा। वाह, मेरा अभिनंदन कर रहे हैं। स्वांगनी झोपड़ी के दरवाजे पर मौजूद थी। क्या आप ही देवता nagraj हैं? हाँ, तुम कौन हो? एक अभागे लकड़हारे की बेटी। मेरे पिता की हत्या कर दी गई। अब वे दम तोड़ रहे थे तो उन्होंने मुझे बताया कि आप हमें इंसाफ दिलवाएंगे। ओह, बदमाशों ने उसकी हत्या कर दी। वे इस तरह शिकार खेलने के लिए बहाने आते जाते रहते थे। इस बार शिकार उनका होगा और शिकारी मैं।
रात हो गई, आप विश्राम कीजिए, यात्रा का सामान थकान मिटा लीजिए, रात पर पहरा दूंगी। नहीं, तुम बेफिक्री से सो जाओ, मुझे पहरे की जरूरत नहीं। यह सो रहा है, अब मुझे इस पर हमला कर देना चाहिए। बस एक बार इसे काटूंगी तो जहर इसके खून में पहुंच जाएगा और यह तड़प तड़प कर मर जाएगा। सांगनी हमला कर दिया। ए, दूर हटो, क्या कर रही हो? बस मेरा काम खत्म हो चुका, तुम्हारी मौत हो चुकी। इस कमबख्त ने मेरी गर्दन पर काट खाया, अब यह नहीं बचेगी। उफ, मेरी देह जल रही है। मैं अफसोस, तुमने nagraj को काटा, अब तुम नहीं बच पाओगी। मेरे शरीर में हजारों नागों का जहर है। मैं मर रही हूँ, बताओ तुमने ऐसा क्यों किया? मैं विष कन्या हूँ। महामंत्री किल्लोल, ओह मुझे बचाओ, मुझे इंसाफ, मुझे माफ कर दो nagraj. अगर तुम साधारण होती तो मैं तुम्हें बचाने की कोशिश भी करता, लेकिन तुमने ना जाने कितने लोगों को इसी तरह मारा होगा। वह लकड़हारा कौन था? जासूस। और nagraj के जहर से स्वांगनी की देह पानी की तरह पिघलने लगी। मुझे जिंदगी में पहली बार एहसास हुआ कि मेरे शरीर में कितना घातक जहर भी मौजूद है। सुबह होते ही nagraj झोपड़ी से बाहर निकला। अब मुझे महामंत्री किल्लोल को सबक सिखाना चाहिए। जैसे ही nagraj आगे बढ़ा, सिपाहियों ने उसे चारों तरफ से घेर लिया। मेरी छठी इंद्री ने खतरे की गंध पा ली थी। पूरा जंगल फायरिंग की आवाज़ से दहल उठा। यह तो सरकारी वर्दी के सैनिक हैं जो मुझे घेर कर मारने की कोशिश कर रहे हैं। पूरे जंगल की मोर्चाबंदी है। वे लोग पेड़ों को मचान बनाए बैठे हैं। nagraj नागरस्सी के द्वारा एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर उड़ने लगा। ओह सांप, फूस, भागो, हमारे दस्ते के सैनिकों पर खौफनाक सांप हमला कर रहे हैं। ओवर। हम तुम्हारी सहायता के लिए हेलीकॉप्टर भेज रहे हैं। ओवर। ओह, हवाई हमले भी हो की तैयारी है। जरा करीब आ जाए। जैसे ही हेलीकॉप्टर नीचे झुका और करीब आया, nagraj की नागरस्सी कॉप्टर पर लपक पड़ी। रस्सी काट दो, वह देखो, वह हेलीकॉप्टर पर एक रस्सी द्वारा चढ़ रहा है। ओही, मैं तुम्हारे हेलीकॉप्टर में आ गया हूँ। चलो, अब तुम मेरे गुलाम हो। ओह, nagraj ने हेलीकॉप्टर पर कब्जा कर लिया और वह इसी तरफ आ रहा है। मुझे तुरंत बुलडॉग को संपर्क स्थापित करना चाहिए। महामंत्री किल्लोल निजी हेलीकॉप्टर से बुलडॉग के किले की ओर रवाना हो गए। वह कंपनी दर्रे के पुराने किले पर उतरा।
सुपर बॉस, महामंत्री किलोल इसी समय आपसे मिलना चाहते हैं, भेज दो। ये nagraj की फोटो है, उसके संबंध अंतिम रिपोर्ट। इस रिपोर्ट और फोटो से इस बात की पुष्टि होती है कि nagraj ही है। ओह गॉड, ऐसा कैसे संभव है? इसका मतलब उसने डॉक्टर सिम्टो को भी धोखा दिया है। कमाल। तो यह है कि हम शॉर्ट सर्किट टीवी पर डॉक्टर सिम्टो की शल्य क्रिया भी देख रहे थे। निश्चय ही nagraj राजमहल पहुंचेगा। किलोल, तुम उससे संधि कर लो। वह किस तरह किन प्रस्तावों पर? तुम उस पर जाहिर करो कि कंपाली में बुलडॉग नामक व्यक्ति ने आतंक फैला रखा है और राजकीय फौजें भी उससे जा मिली हैं। मेरे मामले को लेकर वह तुम्हारे साथ होगा। उसे अपने विश्वास में ले लो, उसका स्वागत करो और फिर उसे पुराने किले पर हमला कर दो। बुलडॉग ने किल्लोल को पूरी योजना समझा दी। तुम यह फतेह पाओगे, बस तुम्हें उसके बाद उसे कंपाली में कोई राजकीय पद दे दो और फिर वह होगा जो हम चाहेंगे, क्योंकि वह हमारा आदमी बन जाएगा। किल्लोल वापिस राजमहल पहुंच गया। ये नगरवासियों की भीड़ कैसी? सब लोग महाराज से फरियाद करने आए हैं और उनका नेतृत्व nagraj कर रहा है। तुरंत ही किल्लोल दरबार में पहुंचा। आइए महामंत्री जी, पधारिए और सुनाइए, ये नगरवासी क्या क्या शिकायतें लेकर आए हैं। हमें इन बातों की कानों कान खबर नहीं रही हुई। मुझे सफाई का अवसर दिया जाए। महाराज, मैं मानता हूं कि बस्ती के लोगों के आरोप सही हैं, परंतु इसके पीछे आप ही के एक विदेशी मेहमान का हाथ है। अब मुझे मालूम हो गया कि वह बुलडॉग ने किस तरह हमें शिकंजे में कसा। ये सब उसके गुंडों का कमाल है जो हमें बदनाम करते रहे हैं। अगर यह सत्य है तो बुलडॉग को कंपाली की सरहद से बेदखल कर दो। यह काम इतना आसान नहीं है, उसकी जड़ें बहुत मजबूत हैं। उसे बेदखल करने के लिए एक बड़ी जंग लड़नी पड़ेगी। हम अपने सैनिकों पर भी विश्वास नहीं कर सकते, क्योंकि उसमें से बहुत से बुलडॉग के हाथों बिक चुके हैं। बुलडॉग से निपटने के लिए मैं अकेला ही काफ़ी हूँ। इस शैतान को खत्म करने के लिए आया हूँ। तुम बहादुर अवश्य ही हो nagraj, लेकिन मैं तुम्हें पुराने किले में अकेले नहीं भेजूंगा। हमारे चुने हुए सिपाही दर्रे को चारों तरफ से घेरे रहेंगे। योजना का अंतिम रूप हम शाम की बैठक में बताएंगे। शाम के समय महामंत्री किल्लोल, मैं आपकी योजना जानने आया हूँ और वह योजना तुम मेरी आंखों में झांक कर बताओगे। nagraj ने किल्लोल को सम्मोहन जाल में फंसाकर वास्तविक चाल समझ ली। तो यह है असली योजना। नकली बुलडॉग को मेरे हाथों मरवाना मरवाया जाएगा और असली बुलडॉग उस समय तुम्हारे साथ जश्न मना रहा होगा। जश्न की जगह कहाँ निश्चित की गई है? जल महल में।
ये सब भूल कर अपनी वास्तविक स्थिति में लौट आओ किलोल। तो मैं क्या कह रहा था, कुछ याद नहीं आ रहा। पुराने किले पर मैं धावा बोलूँगा और बुलडॉग का खात्मा कर दूँगा। nagraj ने किलोल की योजना पर अमल किया और पुराने किले पर एक नाटकीय जंग हुई। नकली बुलडॉग का खात्मा कर nagraj तीव्रता के साथ राजमहल पहुँचा। महाराज, आपको इस वक्त मेरे साथ जल महल चलना है। क्यों, क्या बात है? आप खुद ही अपनी आँखों से अपने महामंत्री के कारनामे देख लें, तभी आपको यकीन आएगा। ठीक है, हम तैयारी करते हैं। इसकी जरूरत नहीं है महाराज, हम वहाँ फनकारों के रूप में पहुँचेंगे। nagraj और महाराज कौटिल्य ने फनकारों का भेष धरा और जल महल की ओर रवाना हो गए। जल महल के पहरेदारों ने उन्हें रोक लिया। हम दूर प्रदेश से आए जादूगर हैं। हमें मालूम है कि महामंत्री किलोल एक खास मेहमान के साथ अंदर विराजमान हैं। हम उनके सामने अपना फन दिखाना चाहते हैं। कुछ ही देर में तुम दोनों को बुलाया गया है, चलो। nagraj महाराज के साथ जश्न में पहुँच गए। ए जादूगर फनकार, बोलो तुम अपना कौन सा कमाल दिखाने आए हो? जादू का ऐसा कमाल जो आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। हम काला जादू जानते हैं, सबसे पहला कमाल। आपके मेहमान के चेहरे पर नकली चेहरा है, पहले इसे उतारें, क्योंकि हम बता सकते हैं इनका नाम बुलडॉग। मैंने नकली चेहरा उतार दिया। दोस्त अब बोलो। दूसरा कमाल मैं अपने दोस्त को अभी राजा कौटिल्य बनाऊँगा। हैं, कमाल है, ये तो बिल्कुल राजा कौटिल्य लग रहे हैं। और अब मैं अपने आप को nagraj की शक्ल में पेश करता हूँ। nagraj? महाराज कौटिल्य, क्या ये जादू है, वाह। गधे के बच्चों, ये जादू नहीं हकीकत है। सिपाहियों, गिरफ्तार कर लो इनको। यहाँ तुम्हारी नहीं मेरी आज्ञा चलती है महाराज कौटिल्य, और तुम दोनों की मौत तुम्हें यहाँ खींच लाई है। पकड़ लो और कत्ल कर दो इन दोनों का। थाए ताक। अब बताओ, सैकड़ों नाग ने तुम दोनों को जकड़ लिया है। यह है तीसरा और आखिरी जादू। बड़ाम। ओह बचो महाराज। इसके जिस्म में बम फिट था और इसने बम की सेफ्टी पिन दबाकर आत्महत्या कर ली। बहादुर नौजवान nagraj, आज से रियासत तुम्हें सबसे बड़ा सम्मानित पद देती है। नागरवासी nagraj की जय जयकार करने लगे। nagraj की जय, nagraj की जय। समाप्त। अगली comics होगी nagraj की हांगकांग यात्रा। गाइस, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.